नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel सत्य सनातन में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रमजान शुरू हो चुके हैं और इसी की पूर्व संध्या पर ठीक रात को 8 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से इस बात की घोषणा हो जाती है कि सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट जो है वो पूर्ण रूपेण संपूर्ण भारतवर्ष में लागू हो चुका है। लिबरांडुओं का सबसे बड़ा दर्द यह है कि CAA लागू हुआ तो क्यों हुआ, और उससे भी बड़ा दर्द या दर्द पर या घाव पर जो नमक और मिर्च रगड़ने का काम किया है वो ये कि इसको रमजान की पूर्व संध्या पर ही क्यों लागू किया गया है। अब आप सभी जानते हैं कि इसको कभी भी लागू कर दिया जाता, लिबरांडुओं के पिछवाड़े में तो आग लगनी ही लगनी थी। लेकिन इसका विरोध जो हमने अभी तक शाहीन बाग और संपूर्ण भारतवर्ष में देखा है, उसके पीछे का लॉजिक आज तक किसी को समझ में नहीं आया। एक बार को हम ये एक्सेप्ट कर सकते थे कि वाकई में आइंस्टाइन ने इस्लाम कबूल कर लिया है, नील आर्मस्ट्रांग ने जिस समय पर चंद्रमा पर पहला कदम रखा वहां पर उसको मोहम्मद साहब के द्वारा एक उंगली से तोड़े गए चांद के जो निशान थे वो मिल गए थे, वहीं पर खड़े होकर के उसने अजान भी दी थी, इस्लाम कबूल कर लिया था। लेकिन ये हमें आज तक भी समझ नहीं आया कि CAA से भारतीय मुसलमानों की नागरिकता के जाने का क्या संबंध है। वही मुसलमान जो लगातार रोहिंग्याओं और बांग्लादेशियों को यहां पर शरण देने के लिए एडी से चोटी और पिछवाड़े तक के जोर लगा चुके हैं, उन्हीं लोगों को बाहर से आने वाले अल्पसंख्यक हिंदुओं, क्रिश्चियन, जैन, बौद्ध और सिखों से क्या समस्या है। ये वही लोग हैं जो हमेशा ये बात कहते हैं कि पैगंबर मोहम्मद ने हमेशा इंसानियत का पैगाम दिया, लेकिन इनकी इंसानियत केवल और केवल इनकी उम्मा तक सीमित है। अगर यही लोग इस्लाम में कन्वर्ट हो चुके होते तो ये इनकी भी पैरवी कर रहे होते। ये आज इनकी नागरिकता दिलाने के लिए आजाद मैदान में जाकर के वहां अमर जवान ज्योति तोड़ रहे होते, या वहां पर जो पुलिसकर्मी महिला थी उनको भी सेक्सुअल असॉल्ट कर चुके होते। लेकिन यहां पर मामला क्योंकि हिंदुओं का है और वो हिंदू जिनको के इन भारतीय मुसलमानों के इस्लामिक भाई बंधु पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में किसी भी प्रकार से प्रताड़नाएं देने के बावजूद कन्वर्ट करके मुसलमान नहीं बना पाए, वही दर्द भारतीय मुसलमानों के बार बार उठ रहा है स्थान विशेष में। आपने पाकिस्तानी लड़कियों के वो वीडियोस देखे होंगे कि जिनमें वो रो रही हैं, तड़प रही हैं कि क्यों उनको बार बार सेक्सुअली असॉल्ट किया जाता है या फिर कन्वर्ट कर लिया जाता है। एक वीडियो में यहां पर साइलेंट करके लगाऊंगा और टेलीग्राम पर भी आपको दे दूंगा।
वहां जाकर आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से पाकिस्तानी मौलाना इस बात को कह रहे हैं कि अगर हम हिंदू लड़कियों को, चाहे वो माइनर हो चाहे वो परिपक्व हो, अगर हम उनको कन्वर्ट नहीं कर पा रहे तो इस्लामिक राष्ट्र बनाने का, एक शरियाई हुकूमत वाला देश बनाने का फायदा क्या है। ये सारी की सारी वो समस्याएं हैं जिनसे सारे हिंदू रूबरू हो रहे हैं, चाहे वो हिंदुस्तान के हों चाहे पाकिस्तान के। इन सभी समस्याओं का समाधान मैंने ढाई मोर्चा का चक्रव्यूह नामक पुस्तक में रिटर्न में दिया है, क्योंकि वो सारी चीजें मैं यहां पर वीडियो में आपके सामने नहीं बोल सकता। प्री बुकिंग चल रही है, लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिया गया है। इस समय पर भारी छूट चल रही है, आप इसको अवश्य खरीदें, क्योंकि जब तक आपको समाधान पता नहीं लगेगा तब तक आप इसी प्रकार से शतुरमुर्ग की तरह अपनी मुंडी रेत में धंसा करके बैठे रहेंगे। अगर आपके घरों में भी लड़कियां हैं, बहन बेटियां हैं, तो उस दारुण दुख को महसूस कीजिए जो पाकिस्तान की लड़कियां और माएं कर रही हैं। एक महिला जो अपनी 12-13 साल की बेटी को बचाने के लिए पाकिस्तानियों से लड़ रही है। इंस्टाग्राम पर मैंने ये वीडियो पोस्ट की थी, वायलेंट है, इसको भी मैं यहां पर नहीं टेलीग्राम पर ही दे पाऊंगा। चार लड़के बारी बारी से उस महिला को पीट रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जब तक हम सारे के सारे उस 13-14 साल की लड़की का गैंगरेप नहीं कर लेंगे, मन नहीं भर जाएगा, तब तक हम उसको नहीं छोड़ेंगे। उन सताए हुए लोगों को नागरिकता देने का प्रावधान है CAA. और यहां पर बड़ी बड़ी मानवता की बात करने वाले मुसलमान, ये देखिए कि उन्हीं नागरिकों को नागरिकता देने के लिए किस प्रकार का विधवा विलाप या आर एंड डी रोना कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि देश के अंदर पहले ही बेरोजगारी है, आप बाहर के लोगों को यहां पर क्यों बसा रहे हो। लेकिन लाखों शरणार्थी ऑलरेडी और घुसपैठी इस देश के अंदर पड़े हुए हैं। AMIT SHAH ने 2019 में स्पष्ट इस बात को कर दिया था कि क्रोनोलॉजी को समझो, पहले CAA आएगा ताकि बाहर के लोगों को यहां पर नागरिकता दी जा सके और उसके बाद में एनआरसी आएगा ताकि जितने भी घुसपैठिए हैं उनको चिन्हित करके यहां से भगाया जा सके। नॉर्थ ईस्ट के कुछ स्टेट से तो अभी से ही बाहर के जितने भी घुसपैठिए हैं उनको भगाना भी शुरू कर दिया जा चुका है। अब आप इस बात की जो सुगबुगाहट थी उसी समय से लगा रहे थे जिस समय पर AMIT SHAH की गाड़ी के नंबर प्लेट को आपने पढ़ा और उसमें CAA लिखा हुआ था। अमित भाई शाह ने उसी टाइम पर सिग्निफिकेशन दे दिया था कि जल्दी ही CAA लागू होने वाला है। अब आप इस कानून के बनने के बाद से अब लागू होने के बाद में उन शरणार्थियों की खुशी को जरा महसूस कीजिए। यह मजनू का टीला है, यहां पर ये सारे के सारे पाकिस्तानी हिंदू शरणार्थी लोग हैं। अभी आपने देखा होगा कि दिल्ली की सरकार ने वहां उनके आवासों को ध्वस्त करने का आदेश पारित किया था और वहां उन लोगों के घर उजाड़ने का फैसला किया जिन लोगों ने मृत्यु को अंगीकार किया, स्वीकार किया, लेकिन अपना हिंदू धर्म, अपना सनातन वैदिक धर्म छोड़ना कबूल नहीं किया।
जिन्होंने अपनी जैसे भी तैसे जान बचा करके भागने का प्रयास किया। इसी प्रकार से कुछ हिंदू राजस्थान में भी थे जहां पर उनके घरों में आग लगा दी गई थी और उनको तोड़ दिया गया था। लेकिन बावजूद इसके किसी भी मानवतावादी बात करने वाले व्यक्ति का या फिर इस प्रकार के एनजीओज का दिल नहीं पसीजा था। उसके बाद में जब हिंदुओं ने, खास करके सुदर्शन चैनल ने इस पर मुहिम उठाई और उन्होंने कहा कि हम सब लोग मजनू का टीला पर एकत्रित होंगे और वहां उन लोगों के घर नहीं टूटने देंगे, उसके बाद में आप इस विधान को लागू होता हुआ देखते हैं। इन लोगों के चेहरों की प्रसन्नताएं देखिए और पाकिस्तान में सताए जाने वाली लड़कियों और उनके मां बापों की शक्लों को देखिए, दोनों में आपको जमीन आसमान का फर्क दिखाई देगा। लेकिन भारतीय मुसलमान उम्माह के पक्के हैं और उनके दिल और दिमाग दोनों के दोनों सुपुर्द हो चुके हैं अपने इस्लामिक देशों के प्रति। उनको यहां पर बैठ करके भी यह दर्द है कि उनके भाई लोग, उनकी उम्माह के लोग, पाकिस्तानी लोग क्यों इन खबीसों को कन्वर्ट नहीं कर पाए। वो जो दर्द है वो यहां पर भड़क रहा है और शाहीन बाग में धरना प्रदर्शन करने के लिए मजबूर कर रहा है। लेकिन उससे पहले ही आप सभी जानते हैं कि मोटा भाई की जो सुरक्षा है वो पुख्ता हो चुकी है। दिल्ली पुलिस को हमने देखा जिस प्रकार से कि वो आखिरकार फिर भी तोमर साहब को सस्पेंड करने के बावजूद भी ना खुद पीटने से बच पाई और ना उन पर हाथ उठने से उनको बचा पाई। लेकिन मैं मानता हूं कि आने वाले समय में फिर भी ये सुरक्षा के इंतजाम थोड़े से और ज्यादा पुख्ता होंगे। फ्लैग मार्च हो रहे हैं जगह जगह पर, पहले ही पैरामिलिट्री और अर्धसैनिक बल पुलिस के साथ साथ नियुक्त कर दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश में पहले ही कह दिया गया है कि छह महीने के लिए धारा 144 से कहीं पर भी कोई भी इस प्रकार का हुजूम इकट्ठा कर ही नहीं सकता है। पुराने वीडियोस भी हमारे साथ में हैं जो हम टेलीग्राम पर डालेंगे कि किस प्रकार से पिछवाड़े सुझा दिए गए थे उत्तर प्रदेश के अंदर। अब आप स्वयं समझिए, इतना बड़ा खुशी का माहौल है जहां एक तरफ पाकिस्तान के लोग सर्वाधिक जिन लोगों ने यहां पर आवेदन दिया है, बांग्लादेश के अंदर भी हिंदुओं में जश्न का माहौल है, लेकिन यहां भारतवर्ष में मातम का माहौल है। जिस प्रकार से हम भटके हुए युवा प्रोग्राम करते हैं, मेरे हिसाब से तो आरफा खानम शेरवानी को हर रोज एक नया जख्म लिखना अब छोड़ देना चाहिए। जिस प्रकार से असदुद्दीन ओवैसी और पूरा का पूरा लेफ्ट लिबरल गिरोह विधवा विलाप कर रहा है, वो भी छोड़ देना चाहिए। सारे लोगों को ट्विटर की लड़ाई छोड़ करके केवल और केवल एक काम करना चाहिए कि उन्हें कागज ढूंढ लेने चाहिए, क्योंकि अभी CAA आया है, बाहर के लोगों को नागरिकता देने का काम हुआ है। जितने लोग यहां पर घुसपैठी बैठे हुए हैं उनकी नागरिकता जाने का कार्यक्रम तो भी शुरू होने वाला है।
वो होगा एनआरसी के दौरान। यानी कि ये दुख, ये दर्द साला अभी खत्म होने वाला नहीं है। तो अगर आपको भी CAA के आने से, लागू होने से और बाहर के देशों से यहां पर शरण लेने वाले लोगों के चेहरे देख करके प्रसन्नता मिली है तो इस वीडियो को सर्वाधिक लोगों तक शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं पता है कि CAA लागू हो चुका है और उसके आने से क्या फायदे होने वाले हैं। और अगर अभी तक भी आपने ढाई मोर्चा का चक्रव्यूह प्री बुक नहीं करी है तो जल्द से जल्द कर लीजिए, क्योंकि एकदम लास्ट मोमेंट है कि आप प्री बुक कर पाएंगे, उसके बाद में हम इस पर कोई भी छूट नहीं दे पाएंगे। मैं सॉरी के साथ ये बात कहना चाहता हूं, भले ही आप मुझे दिल से कभी भी माफ ना कर पाए, लेकिन किताब पढ़ेंगे तो आप मुझे कोटि-कोटि आशीर्वाद अवश्य देंगे। मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।